मैं देखो, हर जगह तो पुलिस भी नहीं पहुंच सकती और हम भी नहीं पहुंच सकते। इस तरह का इशू अगर किसी सिख मेरे भाई बहन के पास पहुंचता है, उनको इस तरह की कोई गुटखा मिलता है, तो वो सबसे पहले हमें आके बताएं ताकि Action हमने लेना है। दिल्ली कमेटी, दिल्ली की धर्म प्रचार कमेटी, हमारे लीगल सेल हैं, वो इस पे Action लेंगे, ना कि वो खुद वीडियो बनाएं। दिल्ली कमेटी आए थे शिकायत करने, हमारे प्रधान जी भी बैठे थे, सेक्रेटरी साहब भी बैठे थे, मैं भी था, हमारे और मेंबर्स भी थे। उनको बोला था कि ये गुटखा हमें दे जाओ, हम इसके ऊपर लीगल कार्रवाई करेंगे। तो उन्होंने वो अननेसेसरी गुस्सा होकर वो गुटखा उठा के ले गए। सरदार जी की क्या मंशा है, क्योंकि मुझे पता चला है कि वो इलेक्शन लड़ चुके हैं हमारी पार्टी के खिलाफ, तो हो सकता है हमारी कमेटी को बदनाम करने की उनकी साजिश हो। Action भी नहीं ले सकते, मगर हमने फिर भी उनको लीगल नोटिस जारी कर दिया जिसने ये प्रिंटिंग कराई है।
आप देख रहे हैं नोदा टाइम्स पंजाब केसरी टीवी। पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसमें एक व्यक्ति जो है Japji Sahib की एक जो लेकर उसको लेकर सवाल खड़े कर रहे थे कि बाहर और कुछ है और अंदर और कुछ है, लेकिन इसको लेकर दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के धर्म प्रचार के चेयरमैन जसप्रीत सिंह करमसर ने लीगल नोटिस भी जो है वो जो पब्लिक सर हैं उनको भेजा है और क्या आगे इस पर क्या कार्रवाई कर रहे हैं, हमारे साथ खुद मौजूद हैं। सर, एक वीडियो जो है वो वायरल हो रही है और जिसमें कहा गया है कि वो कहीं कि जिस तरीके से जो Japji Sahib है उसके बाहर और कुछ है, अंदर और कुछ है, इसको लेकर क्या काम कर रही है दिल्ली कमेटी?
देखो, ये जो मैटर है ये आज से नहीं चल रहा, पिछले कई सालों से चल रहा है। जो हमारे से पहले भी कमेटियां नहीं हैं वो भी, उनके सामने भी ये प्रॉब्लम आती रही है, क्योंकि दिल्ली के जितने भी प्रिंटर्स हैं या जिनको हमारे धर्म के बारे में नॉलेज नहीं है, ऐसे लोग हैं, वो अपनी ना जाने अनजाने में ये गलती करते रहे हैं। और पिछली कमेटियां भी इस मुद्दे को सुलझाने के लिए जो प्रिंटर्स होते हैं उनको नोटिस भेजती रही हैं, वही काम हमने भी किया। ये कोई पहला मुद्दा नहीं है, ये लगभग जब से हमारी कमेटी है, जब से हमने ये पद संभाला है, मेरे पास ये है जनवरी से इशू इस तरह के आ रहे हैं कि गुटके छप जाते हैं, उनमें फ़ोटो अलग अलग तरह की लगी होती हैं और हम उनको टाइम टू टाइम नोटिस भेजते रहते हैं। और मैं आपको आज पूरी फाइल दिखाऊंगा। मेरे पास दो इस पाँचवें महीने में एक कंप्लेंट आई थी लक्ष्मी प्रकाशन की। हमने, उन्होंने Japji Sahib के गुलटे गुटके गलत छापे हैं, तो हमने उनको नोटिस भेजा, लीगल नोटिस। तो ये उनका अपॉलोजी लेटर है, उनके लॉयर ने हमसे ये माफ़ी मांगी है लीगली। उसके बाद में फिर हमारे पास एक कंप्लेंट आई, उसके बाद जो हमारे पास कंप्लेंट आई है ये गुटके की, इसके लिए जो गुटके की कल से वीडियो चल रही है वो हमारे पास नोटिस पिछले महीने आ चुका था। तो उसको देखते हुए हमने, आपको भी मालूम है, आप सब लोग आए थे उस टाइम, तो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। तो मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद जितनी भी दिल्ली की प्रिंटिंग एसोसिएशंस हैं, हमने उनको ये नोटिस जारी किया था कि हम पहले आपको बताएं कि आपके जो एसोसिएशन में ये गलतियां हो रही हैं, ये गलतियां किसी भी हालत में नहीं होनी चाहिए, ये बर्दाश्त नहीं होगी, इससे सिख सेंटिमेंट्स जो हैं वो आहत होते हैं। तो उन्होंने इस चीज़ की माफ़ी भी मांगी है और उन्होंने कहा कि इस चीज़ की हमें नॉलेज नहीं थी, या तो उनको पहले किसी ने इस बारे में आगाह नहीं किया होगा। तो उन्होंने ये माफ़ी अपोलॉजी लेटर भी हमें भेजा है और एक नोटिस उनके जितने भी एसोसिएशंस के मेंबर्स हैं उनको भी भेजा। तो सब एसोसिएशन वालों ने और प्रिंटिंग प्रेस वालों ने इस बात का आश्वासन दिया है कि आगे से इस तरह की कोई भी गलती नहीं होगी। ये इशू एक हमने एक सितंबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अगर इस तरह की गलती दोबारा होती है तो हम चाहे पूरी दिल्ली कमेटी की पूरी टीम हमें ले जानी पड़ती, चाहे हम उसको पुलिस पुलिस स्टेशन में जाके उसकी कंप्लेंट करते, कुछ भी हमें करना पड़ता तो हम करते।
क्या मेरा एक सवाल है कि आपने जो दिल्ली प्रिंटर एसोसिएशन है उसने कहा कि जितने भी उनके मेंबर हैं वो सबको इस चीज़ की इंतला कर देंगे, लेकिन ऐसे भी बहुत सारे लोग पब्लिकेशन होते हैं या ऐसे दुकानदार होते हैं जो उनसे जुड़े नहीं होते हैं, उनके लिए क्या कदम उठा रही है?
देखो, पहले तो आपको मैं इस चीज़ का समझा दूं पूरा कि दिल्ली में जितने भी प्रिंटिंग प्रेस चल रही हैं वो सारी एक एसोसिएशन के अंडर में है, वो सारी रजिस्टर्ड हैं। जो अनऑथराइज्ड हैं, जो कि नॉन मेंबर्स हैं, वो तो दिल्ली में अलाउड ही नहीं, वो सील कर दिए थे गवर्नमेंट ने। अब कहीं अगर कोई छुप के किसी कोने में बैठा है तो उसको पकड़ने के लिए हम अपनी टीम बना दी है हमने कि जैसे भी हमें पता चलता है तो हम उसके पास पहुंचेंगे और उसके पास जितना भी ऐसा इस तरह का मटेरियल होगा तो वो हम अपने पास लेके आएंगे। मगर मैं देखो, हर जगह तो पुलिस भी नहीं पहुंच सकती और हम भी नहीं पहुंच सकते। इस तरह का इशू अगर किसी सिख मेरे भाई बहन के पास पहुंचता है, उनको इस तरह की कोई गुटखा मिलता है, तो वो सबसे पहले हमें आके बताएं ताकि Action हमने लेना है। दिल्ली कमेटी, दिल्ली की धर्म प्रचार कमेटी, हमारे लीगल सेल हैं, वो इस पे Action लेंगे, ना कि वो खुद वीडियो बनाएं। अगर हम वो खुद वीडियो बनाते हैं तो उसमें लगता है कि हम काम नहीं कर रहे या हम Action नहीं ले रहे, मगर हम तो हर टॉपिक पे Action ले रहे हैं। दिल्ली के बाहर आपने देखा होगा पिछली कमेटी के हमारे प्रधान मनजिंदर सिंह सिरसा थे, चाहे इंडिया में किसी भी स्टेट में इस तरह की प्रॉब्लम होती हो तो वो खुद वहाँ पे जाके पहुँचते थे, ऐसे हम भी पहुँचते हैं।
लेकिन सर वो जो वीडियो वायरल हो रही है उसकी आप बात कर रहे हैं, उसमें वो दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी को भी बोल रहे हैं और साथ ही साथ शिरोमणि अमृत जो प्रबंधक कमेटी है अमृतसर उनको भी बोल रहे हैं।
मैं वही आपको बता रहा हूँ कि देखो, वो जो बोल रहे हैं उनकी क्या मंशा है मैं नहीं बता सकता, क्योंकि वो जब दिल्ली में ये गुटखा हमारी कमेटी में गुटखा लेके आए थे, हमारे
क्या मतलब वो दिल्ली कमेटी भी आए थे शिकायत करने?
वो दिल्ली कमेटी आए थे शिकायत करने, हमारे प्रधान जी भी बैठे थे, सेक्रेटरी साहब भी बैठे थे, मैं भी था, हमारे और मेंबर्स भी थे। उनको बोला था कि ये गुटखा हमें दे जाओ, हम इसके ऊपर लीगल कार्रवाई करेंगे। तो उन्होंने वो अननेसेसरी गुस्सा होकर वो गुटखा उठा के ले गए।
अगर वो गुटखा उठा के लेके जाते तो आज हमें पुलिस डीसीपी है, वो बोले कि हमें एविडेंस दो, वो गुटखा दो, हम वीडियो के बेस पे Action भी नहीं ले सकते, मगर हमने फिर भी उनको लीगल नोटिस जारी कर दिया जिसने ये प्रिंटिंग कराई है। मगर उन सरदार जी की क्या मंशा है, क्योंकि मुझे पता चला है कि वो इलेक्शन लड़ चुके हैं हमारी पार्टी के खिलाफ, तो हो सकता है हमारी कमेटी को बदनाम करने की उनकी साजिश हो, जो इस तरह से वो हर हर रोज़ नई वीडियो डाल देते हैं। अगर उनकी वीडियो कोई नहीं डालता तो वो खुद ही वीडियो बना के डाल देते हैं। तो उनकी इस तरह की भावना, इस तरह की मंशा रखने से संगत गुमराह होती है। अब ये वीडियो दूर दूर तक पहुंच गई। मैं संगत को कहना चाहता हूँ, संगत को एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो हमने ला एक सितंबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो किसी ने भी फॉरवर्ड नहीं की होगी कि दिल्ली कमेटी ने इसके ऊपर इनिशिएटिव लिया। वो एक गलत वीडियो, गलत इंटेंशन से बनाई गई वीडियो हर आदमी ने दिल्ली के उसको फॉरवर्ड किया है, तो जो कि नहीं होना चाहिए। इससे संगत गुमराह होती है, इससे कुछ भी भड़क सकता है, इसमें द्वेष की, झगड़े की भावना भड़क सकती है। तो किसी को भी इस तरह की अगर प्रॉब्लम समझ में आती है या नज़र आती है, वो सबसे पहले हमें आके बताए, हम उसके ऊपर Action लेंगे।
क्या DSGMC या दिल्ली कमेटी के धर्म प्रचार आप, आपने क्या कोई ऐसी कोई टीम बनाई है जो बाजार में जाकर, मार्केट में जाकर इन सब चीज़ों की तहकीकात जो है वो कर सके, जहाँ भी ये जो Japji Sahib जो ऐसी जो अपनी धर्म के जो चीज़ें रखी हुई हैं, क्या इनको आपने अपने हैंडओवर लिया अभी तक?
बिल्कुल बिल्कुल लिया है हमने। हमने पिछले हफ्ते ही एक जो प्रिंटिंग दिल्ली में प्रिंटिंग प्रेस है, प्रिंट मैन के नाम से, प्रिंट मैन के नाम से कई सारी प्रेस हैं, तो उन्होंने हमने फ़ोटो भेजी है, मैंने मंगवाई है कि आप हमसे हमने गुटके परचेज़ करने हैं, अगर आपके पास कोई इस तरह का मटीरियल है तो हमें बताएं। तो उन्होंने हमें फ़ोटोएँ भेजी हैं, तो मुझे पता चला वहाँ भी कुछ गुटके पड़े हैं। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से जितने भी प्रिंटर्स हैं सबको हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि इस तरह के गुटके, इस तरह का मटेरियल, रिलीजियस मटेरियल, गुर सिख कौम का रिलीजियस मटेरियल अगर आपके पास पड़ा है, अगर आप हमें दे नहीं सकते तो हमें सेल कर दो, हम उसका पे करेंगे आपको, ताकि आपका भी नुकसान ना हो, मगर उसको आप मार्केट में सेल ना करें, जिससे कि सिख भावनाएं आहत होती हैं, फिर लोगों में इस चीज़ का रोष बढ़ता जाएगा। जितना भी मटेरियल सबके किसी भी प्रिंटिंग प्रेस वाले के पास पड़ा है, हमें इतला करो, जितना भी पड़ा है हम परचेज करेंगे।
क्या प्रिंट जो एसोसिएशन है, प्रिंटर एसोसिएशन है, क्या उनसे ऐसी कोई बातचीत करी आपने कि अगर कोई भी आगे कोई ऐसी चीज़ें आप धर्म को रिलेटेड कोई प्रिंट करना चाहते हैं तो दिल्ली कमेटी के धर्म प्रचार से पहले इसकी सलाह मशवरा करें?
बिल्कुल, पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अभी जो हमने पिछले हफ्ते पता किया है, किसी प्रिंटिंग प्रेस को हमने फ़ोन किया, मुझे पता चला कि उनके पास कुछ मटेरियल पड़ा है, तो उन्होंने Japji Sahib का गुटखा इस तरह से प्रिंट किया हुआ है। अब उसमें उन्होंने हिंदी और पंजाबी दोनों एक में डाले हुए हैं, तो इस तरह का मटेरियल अभी भी बाज़ार में है, तो हम उसके ऊपर पूरी मुस्तैदी से काम कर रहे हैं। इसमें किसी भी तरह की कोई ढील नहीं है। ये मटेरियल सारा हम मंगवाएंगे, चाहे उनसे परचेज़ करेंगे।
अब आप बताएं।
आ, मेरा सवाल ये था कि अब दिल्ली जो प्रिंटर एसोसिएशन है उनसे आपने बातचीत की कि अगर कोई भी आगे आप धर्म से रिलेटेड कुछ चीज़ें कुछ भी छापना चाहते हैं तो पहले दिल्ली कमेटी की धर्म प्रचार से संपर्क करें।
बिल्कुल, हमारी एक सिरमौर संस्था है श्री अकाल तख्त साहब, वहाँ से हुक्मनामा 2009 में जारी हुआ था कि Gurbani से रिलेटेड कोई भी लिटरेचर दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, श्रोमणी कमेटी पंजाब की, उसके अलावा कोई भी इसको छाप नहीं सकता। पंजाब में अमृतसर में कुछ प्रिंटर्स छापते हैं, उनके पास अकाल तख्त साहब की परमिशन है। हाँ, उनकी परमिशन या हमारी परमिशन के अलावा कोई भी इस चीज़ को प्रिंट नहीं कर सकता और आगे से इस पर कोई भी प्रिंटिंग ना भी करे। अगर कोई भी करता है तो उनके ऊपर दो सौ पचानवे का हम मुकदमा देंगे।
तो ये थे दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी के धर्म प्रचार के चेयरमैन जसप्रीत सिंह करमसर, जिन्होंने नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी के साथ खास बातचीत की। दिल्ली से कमल कुमार कंसल, नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी टीवी।